नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बना रही हूँ Rexin का बहुत ही प्यारा सा पाँच पॉकेट वाला पर्स या फिर Clutch bag. इसे मैं बचे हुए Rexin से बना रही हूँ। आप इसे किसी भी कपड़ा जैसे कि Blouse piece या फिर सूट का बचा हुआ कपड़ा है उससे आप इसको बना सकते हैं। कोई भी फैब्रिक इस्तेमाल कर सकते हैं इस पर्स को बनाने के लिए। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि कितना बड़ा-बड़ा इसमें पॉकेट है, बहुत सारा सामान इसमें आ जाएगा। मोबाइल, कार्ड, पैसे वगैरह काफ़ी सामान इसमें आप रख सकते हैं। Rexin का बैग या फिर पर्स बनाते समय हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, जैसे कि सुई हमें 18 या 20 नंबर की इस्तेमाल करनी है और ये जो चिकना वाला हिस्सा है ये अगर मशीन के नीचे आता है तो सिलने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है और ये उल्टा साइड अगर ये नीचे की तरफ मशीन में रहेगा तो सिलना आसान रहेगा, या फिर कोई कपड़ा या फिर पेपर रख के इसको सिलें। अब इसका मेज़रमेंट देख लेते हैं। तो इसकी जो लंबाई है वो है 21 इंच यानी कि 21 इंच और चौड़ाई है 9 इंच, 9 इंच। अब हम ऊपर की तरफ से ये 4 इंच पे निशान लगा लेंगे, दूसरी साइड से भी। ये दोनों तरफ 4 इंच पे मैंने ये निशान लगा लिया है। अब दूसरा निशान हम लगाएंगे 3 इंच पे, यानी कि 3 इंच पे हम निशान लगाएंगे इस तरह से। दूसरी साइड भी निशान लगा लेंगे। आप इस पर्स को अपने हिसाब से छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं। अब ये जहाँ से हमने निशान लगाया है वहाँ से इसको काट लेंगे और यहाँ पर हमें जिप लगाना है, जिप ज्वाइन करना है इन दोनों के बीच में। तो उसके लिए जो हमने कट किया है पीस उसको लेंगे पहले, उसको सीधा रखेंगे, फिर उसके ऊपर जो जिप है उसको इस तरह से उल्टा करके रखेंगे। फिर हम अस्तर रखेंगे। अस्तर के लिए आप कोई सा भी कपड़ा इस्तेमाल कर सकते हैं, कॉटन का कपड़ा या फिर जो शॉपिंग बैग वगैरह आता है बढ़िया सा, उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह से रख के और तीनों को मिला के सील लेना है हमें। ये देखिए इस तरह से। अब ये जो अस्तर है उसको पलट लेंगे, नीचे की तरफ कर लेंगे और ये जिप को सीधा करके ऊपर से एक सिलाई चला लेंगे। अगर इसको सिलने में प्रॉब्लम आए तो इसके ऊपर पेपर रख लेंगे तो ये फटाफट सिलेगा। वैसे ये मेरी मशीन में सिल जाता है, बहुत ज़्यादा दिक्कत मुझे नहीं आती इसको सिलने में।
ये देखिए इस तरह से। अब जहाँ से हमने कट किया है वहीं से इसको हम ये इस तरह से जोड़ेंगे। इस तरह से हमें इसको जोड़ लेना है। ये जो अस्तर है ये ऊपर की तरफ रहेगा, ये इस तरह से रहेगा। अब जो हमने थ्री इंच पे निशान लगाया है उसको भी सेम इसी तरह से कट करके उसमें जिप जॉइंट करेंगे। बस इसी तरह से कपड़े को उसके ऊपर फिर ये जिप को उल्टा करके रखेंगे, उसके ऊपर ये अस्तर को इस तरह से रखेंगे और सेम उसी तरह से सिल लेंगे इसको भी। अब एक सिलाई ये ऊपर से चला लेंगे। अगर ये चिकना वाला भाग नीचे आ रहा है सिलने में, कोई भी बैग आप बना रहे हैं तो उसके नीचे आप पेपर को रख लें या फिर कोई भी कपड़ा रख के तब सिलें। अब जो एक्स्ट्रा ये अस्तर है उसको हम काट के बराबर कर लेंगे इस तरह से। और ये जो थ्री इंच पे जो हमने ये अस्तर को जोड़ा था उसको इस तरह से फोल्ड करके और ये जो जिप में इस तरह से मिला के सिलाई करेंगे इसको। ये देखिए इस तरह से सिल लेना है। अब दूसरी साइड भी हमें इसी तरह से इसको जोड़ लेना है। अब यहाँ पर हमने जिप दोनों लगा लिया है। अब इस तरफ भी सेम उसी तरह से काट लेंगे और काट के जिप को लगाएंगे इनके दोनों के बीच में। बस वैसे ही ये कपड़े के पीस को रखना है, फिर जिप को रखना है, उसके ऊपर ये अस्तर को रखेंगे और फिर इसको सिलाई करेंगे। अब इसको भी उसी तरह से जॉइंट कर लेंगे।
इसको भी काट के इसमें भी ये जिप को लगा लेंगे। इस तरह से ये चार जिप हमने लगा ली है। अब इसको भी काट के बराबर कर लेंगे और इस तरह से इसको भी सील लेंगे जैसा कि हमने पहले वाला सीला था। ये इस तरह से अब इसको भी इसमें जोड़ लेंगे। ये देखिए हमने इसमें ये चारों जिप को लगा लिया है। अब ये अस्तर भी लग गया। अब हमें ये बीच में जो जगह है उसमें भी ये अस्तर को इस तरह से लगा लेना है। अगर कपड़े का बैग हम सीलते तो एक ही बार में अस्तर लगा के फिर कट करके फिर जिप लगाते, लेकिन ये Rexin वाला है तो इसलिए थोड़ा सा इस तरह से हम सील रहे हैं इसको। अब दूसरी साइड भी इसी तरह से सील लेंगे। इससे पहले मैंने Rexin का sofa cover और बड़ा सा Travel bag बनाया है, उसका भी वीडियो आप ज़रूर देखें। अब ये ऊपर से जो एक्स्ट्रा अस्तर है, कपड़ा है, इसको काट के हम बराबर करेंगे। अब एक जिप यानी कि पांचवा जो जिप है उसको हम ये ऊपर की तरफ लगाएंगे। इस तरह से इसको हमें लगा लेना है उल्टा रख के जिप को। अब इसको बैग को बीच से इस तरह से फोल्ड करेंगे और दूसरा किनारा भी ये जिप में अटैच करके सिलाई करेंगे इसको।
अब इसको बीच से इस तरह से अलग कर लेंगे। अब ये जिप और अस्तर तो लग गया है। अब इसमें हम लगाएंगे रनर। तो पहले हम ये केवल चारों में, चार में लगाएंगे, ऊपर वाले में अभी नहीं लगाएंगे। तो पहले हम ये चार जो जिप है उसमें ये रनर डाल लेते हैं। अब ये रनर भी हमने लगा लिया है। अब इस पॉकेट को, इन सब पॉकेट को अलग करना है, तो उसके लिए हमें इस तरह से कोई सा भी कपड़ा, कॉटन का या फिर कोई सा भी फैब्रिक ले, ले सकते हैं आप। तो उसको इस तरह से रखेंगे और इन दोनों को मिला के दोनों किनारा सिल लेंगे। जब हम ये किनारे सिलेंगे तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो ये जो जिप है हमारा ये सही साइड में हो, जैसे कि ये है तो ऊपर की तरफ रहेगा और ये नीचे वाला ये नीचे की तरफ रहेगा, इसमें कहीं सिकुड़न ना आए। इस तरह से इसको बराबर करते हुए ये देखिए ये जो जिप है ये ऊपर की तरफ इसको करते हुए और ये नीचे वाला जो हिस्सा है इसको नीचे की साइड करते हुए हमें इसको सिल लेना है। ये एक साइड का सिल लिया है। अब दूसरी साइड भी हम इसी तरह से इसको सिलेंगे। इसी तरह से पकड़ के दोनों को मिला के सिल लेना है किनारा। ये दोनों साइड हमने सिल लिया है। अब जो इसमें एक्स्ट्रा जो कपड़ा है निकला हुआ उसको काट के बराबर कर लेंगे चारों तरफ से।
अब ये जो है बैग, इसको हम सीधा कर लेते हैं पहले। अब जो ऊपर की तरफ हमने इसमें छोड़ दिया है उसको सिलेंगे। तो ये जो कपड़ा है इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे बराबर करके और जिप में इसको मिला के इस तरह से सिलाई कर लेंगे बराबर करके एकदम से। इसी तरह से दूसरी साइड भी हम इसको सिल लेंगे। तो मैं आपको ये एक सिल, एक तरफ सिल के दिखाती हूँ। अब ये दूसरी तरफ भी इसी तरह से सिल लेना है। ये देखिए, इसको मैंने ये सिल लिया है पहले से। अब हमें इसमें पॉकेट को अलग करना है। सिलाई हम बीच में लगाएंगे और एक यहाँ पर ये देखिए ऊपर यहाँ पर लगाना है और दूसरा यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो इससे हमारा ये चार पॉकेट इसमें अलग हो जाएगा। तो बस ये ध्यान से देख लीजिए कि एक बीच में लगाएंगे एक सिलाई, एक यहाँ किनारे, एक यहाँ और ये बीच में इस तरह से। अब इस पे मैं ये पेपर लगा के सिलूँगी ताकि ये सिलने में आसानी रहे। अब ये देखिए, सिलने के बाद पेपर ये आसानी से बिल्कुल निकल जाएगा। अब इसी तरह से ये दूसरी साइड भी हम सिलाई करेंगे, जो दूसरा पॉकेट है उसके ऊपर सिलाई करेंगे। एक ये बीच में हमने सिलाई की, अब एक यहाँ सिलाई करेंगे। तो सेम उसी तरह से इसके ऊपर भी पेपर रख के सिलूँगी। अब ये दो सिलाई कर लिए, इसी तरह से तीसरी सिलाई भी हम कर लेंगे यहाँ पर।
अब ये पेपर को निकाल लेंगे। अब इस तरह से ये इसमें चार पॉकेट हो गए। ये देखिए, एक पहला पॉकेट, ये दूसरा पॉकेट और एक ये बीच में बड़ा सा पॉकेट और ये चौथा पॉकेट। अब ये जो ऊपर हमने ये जिप लगाया था जिसमें रनर हमने नहीं लगाया था ऊपर वाले में, इसमें भी रनर को डाल लेंगे। अब ये जो बीच में हमने सिलाई किया था, जो पॉकेट को हमने बीच में अलग किया था, बिल्कुल इस तरह से उसके ऊपर इस तरह से बीच में रखते हुए इसका ये दोनों किनारा हमें सिल लेना है। तो चाहे तो आप डायरेक्ट इसको ये किनारा दोनों सिल लें या फिर इस तरह से मैं ये लेस लगाते हुए इसको सीलूँगी दोनों साइड। तो ये लगभग डेढ़ इंच चौड़ा लेस है, आप इसकी जगह कोई सा भी कपड़ा या फिर कोई भी पाइपिंग कर सकते हैं इसमें। तो मैं इसको डायरेक्ट इस तरह से रख के दोनों तरफ से बराबर करके और ये लेस इसमें दोनों साइड में लगाते हुए सीलूँगी। अगर आपको दिक्कत होगी तो आप एक सिलाई इसमें पहले हाथ से कर लें, उसके बाद इसको मशीन से सी लें। ऊपर की तरफ से इस तरह से बराबर फोल्ड करते हुए फिर इसको सिलाई कर लेना है। अब ये नीचे की तरफ से इस तरह से फोल्ड करके और पूरा नीचे तक इसको सिल लेंगे हम। अब बिल्कुल इसी तरह से दूसरी तरफ भी हम ये लेस को लगा के सिलाई करेंगे इसको। दूसरी साइड को भी हम सिल लेंगे इस तरह से।
अब बराबर रखते हुए दोनों साइड ताकि बराबर रहे, छूटे ना कहीं भी इसकी सिलाई। इस तरह से हम पूरा इसको भी नीचे तक इसको सिलेंगे। अब ये बैग लगभग कंप्लीट हो गया। अब हमें इसमें लगानी है इस तरह की बटन। तो ये मेरे पास ये मैग्नेटिक बटन है जिसको मैं लगाऊंगी, ये दो लगाऊंगी मैं इसमें। तो इस तरह से पहले ये किसी भी धारदार चीज़ से, कैंची से, जैसे कि मैं ये इसमें होल कर लेना है हमें। उसके बाद इस बटन को डाल के और पीछे की तरफ से इसको लॉक लगा लेंगे, इसमें लॉक कर देंगे इसको। इसी तरह से दूसरी साइड भी हम ये बटन को लगा लेंगे। इसको अच्छे से दबा लेंगे, टाइट कर लेंगे बटन को। अब ये नीचे की तरफ भी हमें बटन लगा लेना है। ऊपर की तरफ ये दोनों बटन मैंने लगा लिया है। अब नीचे की साइड इसको बंद करने के लिए लगाना है, तो इसको इस तरह से पहले फोल्ड कर लेंगे और बराबर पे बिल्कुल निशान लगा लेंगे, फिर यहाँ पर इसको लगाएंगे। तो दो होल करके इसको भी लगा लेना है, इन बटन को भी। अब ये बटन लग गया है, चौथा बटन भी इसी तरह लगा लेंगे। अब इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर लेते हैं। तो मेरे पास ये फ्लावर्स पड़े हैं या फिर कोई भी स्टिकर आप इसमें लगा सकते हैं। तो मैं इनको इस तरह से फेविक्विक से लगा के, फेविक्विक लगा के इसको इस तरह से चिपका लूँगी इसमें, जिससे कि ये बिल्कुल भी नहीं निकलेगा और बहुत ही खूबसूरत लगेगा। देखिए इसको फूल को लगाने के बाद कितना ये सुंदर लग रहा है।
है ना, बहुत ही खूबसूरत बैग। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये बैग और मेरा ये वीडियो दोनों ही पसंद आया है। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप सबके साथ और भी अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूं। ये देखिए, ये पांच पॉकेट है, काफ़ी बड़े बड़े पॉकेट है और बीच वाला जो पॉकेट है वो तो इतना बड़ा है कि उसमें काफ़ी बड़ा बड़ा सामान आप उसमें रख सकते हैं। ये देखिए, मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.